Hello students, how are you? कैसे आप सब लोग? आज हिंदी में पाँच सात चिंटू और चीनी के बारे में पढ़ेंगे। इस कहानी में दो भाई बहन हैं, तो हम इनमें चिंटू के बारे में पढ़ेंगे। और चिंटू कैसा लड़का है, तो चिंटू कैसा लगा कि चिंटू को एक बुरी आदत रहती है, जो उसको कुछ भी चीज़ सामने होती है तो उसको उठा के वो क्या करता था, खा लेता था। तो वही आदत सुधारने के लिए उसकी मम्मी और उसकी बहन एक तरीका सोचते हैं कि चिंटू तो ऐसे सुधरने वाला नहीं है, तो हम अभी हम एक तरीका करेंगे, उससे वो क्या हो जाएगा, सुधर जाएगा। तो उसके लिए उसकी मम्मी एक दिन एक क्या करती है कि अलमारी को ताला लगा के वो ऑफिस चली जाती है। और दूसरा अंदर कहानी में क्या होता है तो मैं आपको कहानी में बताती हूँ। तो चिंटू और चीनू भाई बहन थे, दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे। दोनों भाई बहन थे, इसलिए दोनों को उसकी मम्मी ने एक ही स्कूल में रखा था। तो वो एक जब भी स्कूल में जाते थे आते थे तो दोनों का स्कूल का टाइम कैसा था, एक ही था। चिंटू और चीनी के स्वभाव बिल्कुल भिन्न थे। उनके जो स्वभाव थे वो कैसे थे, भिन्न। स्वभाव का मतलब होता है आदत। क्या होता है, आदत। और भिन्न का मतलब होता है अलग। तो दोनों का स्वभाव, दोनों भाई बहन तो थे पर उनका स्वभाव और आदत कैसे थे, अलग अलग थे। चीनी सीधी सादी थी, जबकि चिंटू में घर में रखी चीज़ें खाने की बुरी आदत थी। मैंने आपको बताया कि चिंटू को क्या आदत थी कि उसको घर में कुछ भी चीज़ें होती तो वो उठा के खा लेता था, किसी से पूछता भी नहीं था कि मैं खाऊं कि नहीं खाऊं। इसलिए उसकी मम्मी उससे बहुत ही तंग आ गई थी। तो आगे हम पढ़ते हैं, बाद में बताते हैं कि बिस्कुट हो या सामने कुछ भी चीज़ होगा, क्या होगा, कुछ भी चीज़ हो, बिस्कुट होगा, नमकीन होगा, पेस्ट्री या चॉकलेट, कुछ भी चीज़ वो उठा के क्या करता था, खा लेता था। उसकी मम्मी उस बात से बहुत ही परेशान थी। उसको बाद में परेशान थी, वो हमेशा उसकी मम्मी बोलती कि बेटा कुछ भी चीज़ उठा के खाना नहीं चाहिए, क्योंकि कुछ भी चीज़ खाते हैं तो हमारी तबीयत क्या होती है, ख़राब। क्या होती है, ख़राब। पर वो उसकी मम्मी की बात भी नहीं सुनता था। तो आगे क्या होता है, अक्सर माँ उसे बात के लिए डांटती भी थी और उस पर इन बातों का कोई असर ही नहीं होता था। उसकी माँ बहुत डांटती थी उसको कि बेटा ऐसा नहीं खाना चाहिए, समझाती भी थी, कुछ भी हम खा लेंगे तो हमारा पेट ही दुखेगा, इसलिए कुछ भी चीज़ नहीं खाना चाहिए, और खाते भी थोड़ा पूछ के खाओ। पर वो नहीं, वो कभी भी उसकी मम्मी की बात नहीं सुनता था। तो एक दिन क्या होता है, एक दिन एक दिन गुस्से में आकर माँ ने उस अलमारी का ही ताला लगा दिया जिसमें बिस्कुट आदि चीज़ें रखी हुई थी। उस अलमारी अलमारी में बिस्कुट आदि के अलावा दवाइयाँ व कुछ अन्य सामान भी रखा हुआ था। क्या है कि उसकी मम्मी एक घर में अलमारी थी। क्या थी? अलमारी। तो एक दिन उसकी मम्मी गुस्सा हो गई, जैसे ही चिंटू और चीनी स्कूल चले गए। कहाँ चले गए? स्कूल चले गए। तो उसकी मम्मी ने क्या किया, जैसे वो कहाँ जाती थी? ऑफिस जाती थी। चिंटू की मम्मी ऑफिस जाती थी। तो उन्होंने चिंटू और चीनी के स्कूल जाने के बाद उसकी मम्मी ने क्या किया कि जब वो ऑफिस गई तो वो अलमारी का वो ताला लगा के गई, जिसमें खाने का चीज़ रखे थे। और खाने की चीज़ के साथ उसमें क्या थी? दवाइयाँ भी थी। क्या थी? दवाइयाँ भी थी। तो उसकी मम्मी गुस्सा है कि मैं चली जाऊँगी, उसके बाद चिंटू वापस से स्कूल में से आएगा और वापस से सामान निकाल के खाना खाने लग जाएगा। इसलिए वो ताला लगा के अलमारी को चली जाती हैं। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे। उसके बाद क्या होता है कि बाद में उसी दिन क्या होता है, चिंटू और चीनी स्कूल से लौटे, आते ही चीनी की तबीयत कुछ ख़राब हो गई। उसकी मम्मी तो अलमारी को ताला लगा के गई थी और क्या हुआ, वो जैसे ही दोपहर में स्कूल से आए, आते ही चीनी की तबीयत कुछ ख़राब हो गई। जैसे स्कूल से आए वैसे ही चीनी की थोड़ी थोड़ी तबीयत क्या हो गई, ख़राब हो गई। पहले तो चिंटू ने ध्यान ही नहीं दिया, पर जब चीनी की तबीयत कुछ ज़्यादा बिगड़ने लगी तो उस उसने माँ को ऑफिस फ़ोन किया और उन्हें चीनी की बिगड़ती हुई तबीयत के बारे में बताया। पहले तो चिंटू ने चिंटू ने चीनी की तबीयत ख़राब थी तो ध्यान नहीं दिया, पर क्या हुआ, धीरे धीरे से उसकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगी। तो उसने क्या किया कि उसकी मम्मी के ऑफिस पे फ़ोन किया और उनको चीनी की तबीयत के बारे में बताया। तब माँ बोलती है, माँ बोली, चिंटू लगता है कि चीनी को लू लग गई है। लू क्या होता है? लू गर्मी की वजह से होता है और जैसे हमारे शरीर में पानी की कमी होती है तो हमें उल्टी जैसी होती है, हमारा सिर दर्द करता है, चक्कर आते हैं। किसकी वजह से होता है लू? गर्मी की वजह से। उसी माँ बोली कि चीनी को शायद लू लग गई है, तुम अलमारी में रखे ग्लूकोज को घोलकर पिला दो। तो उसकी मम्मी बोलती है कि चीनी को जो अलमारी में ग्लूकोज रखा है उस ग्लूकोज को पानी में घोल मिलाकर पिला दो, तब तक मैं डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ, पर तुम ग्लूकोज को घोलकर पिलाते रहना वरना मुश्किल हो जाएगी। उसकी मम्मी बोलती है कि जो मैंने अलमारी में ग्लूकोज रखा है उसको पानी में मिलाकर चीनी को पिला दो, तब तक मैं क्या करती हूँ, डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ और तुम ग्लूकोज को पिलाते रहना वरना मुश्किल हो जाएगी। वो बोले कि तू, मैं डॉक्टर को बुलाते लाती हूँ, तब तक तुम क्या करोगे, चीनी को ग्लूकोज पिलाते ही रहना वरना मुश्किल हो जाएगी। क्यों? ग्लूकोज नहीं पिया पिलाया तो उसकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती जाएगी। चिंटू चिंटू जल्दी से रिसीवर रखकर अलमारी से ग्लूकोज निकालने के लिए जो ही अलमारी के पास पहुँचा, देखा ताला लगा था। उसने इधर उधर चाबी ढूंढी पर उससे कहीं नहीं मिली।
क्या होता है कि मम्मी ने बोला कि अलमारी में ग्लूकोज रखा है, उसको पिला देना। वैसे उसने क्या किया, फ़ोन रख दिया और भागते भागते अलमारी के तरफ़ गया। तो अलमारी, भागते भागते अलमारी तक गया तो उसने क्या देखा, अलमारी को ताला। तो ताला देखा तो चाबी के लिए इधर उधर ढूंढ रहा था, पर उसको चाबी नहीं मिली। तब उसने फिर से माँ के ऑफ़िस फ़ोन किया। बाद में चाबी नहीं मिली तो उसने क्या किया, वापस से अपनी मम्मी को फ़ोन किया। अब क्या होगा माँ? फ़ोन किया, बोलता है, अब क्या होगा माँ? चिंटू फ़ोन पर ही रो पड़ा। अब क्या करूँ? वो बोला, अब क्या करूँ माँ? चिंटू फ़ोन पर ही रो पड़ा। ऐसा करके, ऐसा कह के वो फ़ोन पे ही रो पड़ा। अब क्या करूँ? उसके बाद क्या होता है कि फिर रोते हुए मम्मी से बोला, आपने अलमारी को ताला क्यों लगाया? आपको पता था कि उसमें ग्लूकोज है, फिर भी? उसकी मम्मी को रोते रोते क्या बोलता है कि आपने अलमारी को ताला क्यों लगाया? आपको पता था ना कि उसमें ग्लूकोज है? मम्मी को पूछ रहा है रोते रोते कि आपने क्यों अलमारी को ताला लगाया, उसमें तो ग्लूकोज था और दवाइयाँ भी थी। तो उसकी मम्मी बोलती है, क्या बोलती है, पर चिंटू तुम्हें भी तो पता था कि उसमें बिस्कुट पड़े हैं जो तुम हर रोज़ चुपचाप खा जाते हो। उसकी मम्मी बोली, बेटा तुम्हें पता है ना कि क्या है कि इसमें अलमारी में क्या रहता है, बिस्किट नमकीन सब है, तो तुम क्या करते हो, हर रोज़ चुपचाप से वो लेके खा जाते हो, न तुम बिस्कुट खाते न मैं ताला लगाती और चीनी का इतना बुरा हाल होता। अच्छा मैं डॉक्टर को अभी लेकर आती हूँ, कर कर माँ ने रिसीवर रख दिया। क्या हुआ कि उसकी मम्मी ने बोला कि अगर तुम चुपचाप से बिस्किट नहीं खाते हर रोज़, नमकीन नहीं खाते तो मैं अलमारी को ताला नहीं लगाती, पर तू ऐसा करता है इसलिए मैंने अलमारी को ताला लगाया। ठीक है बेटा। तो वो बोले कि मैं डॉक्टर को लेकर अभी आती हूँ, ऐसा कह के उन्होंने फ़ोन रख दिया। नेक्स्ट पेज पे उसके बाद क्या होता है, चिंटू की हालत ख़राब, वो कभी वहाँ वह चीनी को देखता तो कभी रोता। थोड़ी देर में माँ आ गई। क्या होता है कि चिंटू उसको चीनी को देख रहा है, थोड़ी देर दरवाजे की तरफ देख रहा है और खुद भी रो रहा है, तो उसकी हालत क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। क्यों? क्योंकि अपनी बहन की तबीयत को ख़राब देख के। उतने में ही उसकी मम्मी मम्मी आती है और दरवाजे पे खड़ी रहती है। वो रो रहा था, उसकी मम्मी आई और दरवाजे में खड़ी हो गई। उस वो क्या बोलता है बाद में, आप अकेली आई हैं माँ के घर? माँ के घर में घुसते ही चिंटू ने पूछा, आपको पता है उसकी तबीयत कितनी ख़राब है?
उसकी मम्मी को ज़ोर से बोल रहा है कि माँ अकेली आई हैं, क्योंकि उन्होंने बोला था कि मैं डॉक्टर को लेकर आती हूँ, पर उसने माँ को कैसे देखा? अकेले देखा। कैसे देखा? अकेले। इसलिए बोल रहा है माँ माँ को घर में भी नहीं आने दिया। पूछ रहा है कि माँ घर, माँ के घर में घुसते ही चिंटू ने पूछा कि आपको पता है कि उसकी तबीयत ख़राब है, फिर भी आप अकेले आए हो, डॉक्टर को क्यों नहीं लाए? तब हो क्या होता है, तभी अंदर से आवाज़ आई और मैं तो ठीक ठाक हूँ भैया। क्या होता है, जैसे कि वो मम्मी को वो बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि माँ आपको पता है ना कि चीनी की तबीयत ख़राब है, फिर भी आप अकेला आई और डॉक्टर को भी नहीं लेके आए। तो उतने में आवाज़ आती है पीछे से, और पीछे से आवाज़ कौन देता है? चीनी। क्या बोलती है कि मैं तो ठीक ठाक हूँ भैया। क्या बोलती है कि मैं तो ठीक ठाक हूँ भैया। उसके बाद क्या होता है, अरे माँ के आते ही तू ठीक हो गई। तो चिंटू का क्या लगा कि चीनी जैसे ही अब हमारी माँ आ गई है वैसे ही चीनी अच्छी हो गई। इसलिए बोलता है अरे अरे माँ के आते ही तू ठीक हो गई मेरी बहन करके चिंटू ने चीनी को गले से लगा लिया। क्या होता है, ऐसा कह के चिंटू क्या करता है, अपनी मम्मी बहन को गले लगाता है। अब मैं कभी चोरी नहीं करूँगा, कभी नहीं कहते हुए चिंटू रो पड़ा। और क्या कहता है लास्ट में क्या होता है, चिंटू रोते रोते क्या कहता है कि मैं अभी अब मैं कभी नहीं चोरी करूँगा, ऐसे कहते वो रो पड़ा। और माँ ने क्या किया, चिंटू और चीनी को गले से लगा दिया। उसकी मम्मी ने क्या किया, दोनों भाई बहन के अपने गले लगाए। बाद में क्या है कि असल में चीनी और चीनी और माँ ने ही मिलकर चिंटू को सबक सिखाने की योजना बनाई थी। यहाँ पे आपको दिया गया है पाठ, क्या दिया गया है? सबक। क्या दिया गया है? सबक। सबक का मतलब क्या होता है? क्या होता है? एक तो योजना भी है, योजना का मतलब होता है तरीका। क्या होता है? तरीका। तो असल में क्या हुआ था कि उसकी बहन और मम्मी ने ही, आपको मैंने बताया कि उसकी आदत सुधारने के लिए उसकी बहन और मम्मी एक तरीका सोचती हैं, उसको तरीका सोचती हैं कि क्या तरीका सोची कि उसमें तीन चीनी की तबीयत ख़राब हो गई, उसकी तबीयत ख़राब देख के उसको पता चला कि कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए और कुछ भी चीज़ें पूछे बिना नहीं खानी चाहिए। क्यों? क्योंकि हम कुछ भी चीज़ उठा के ऐसे खा लेते हैं तो हमारी तबीयत ख़राब होती है। चॉकलेट हम खाते हैं पर ज़्यादा चॉकलेट खाने से क्या होगा, हमारा पेट ख़राब, हमारे दांत सड़ जाते हैं, इससे कुछ भी चीज़ ज़्यादा नहीं खानी चाहिए। तो वो बोलता है कि अभी मैं कभी नहीं चोरी करूँगा। तो तो नहीं करूँगा। तो हमें इससे सीखने मिलता है कि हमें कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए। क्यों? हमें जो भी चीज़ चाहिए वो हम अपने मम्मी पापा से मांग सकते हैं तो हमें वो ला के ही देंगे तो हमें चोरी करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्या सीख मिली कि हमें कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए और कुछ भी चीज़ हमारे मम्मी पापा से पूछ के नहीं खानी चाहिए। तो क्या था एक तो इस कहानी में कि क्या सीखने मिला कि दोनों भाई बहन का प्यार सीखने मिला और क्या सीखने मिला कि हमें कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए। और कुछ भी, एक तो क्या था कि चिंटू की क्या आदत थी कि बुरी आदत थी, कुछ भी चीज़ देख के वो खाना चालू करता था तो वो अच्छा हो बुरा, हमें भी खाना है पर मम्मी पापा हाँ बोलेंगे तब खाना है। और ये लेसन आप क्या करते रहोगे? पढ़ते रहोगे। क्या करते रहोगे? पढ़ते। Thank you.